किसान साथियों, किसी भी फसल की अच्छी ग्रोथ के लिए उसका स्वस्थ होना, निरोग होना और रोग मुक्त होना काफ़ी आवश्यक है दोस्तों। उसी प्रकार से जो pyaj nursery होती है उसकी भी अच्छी ग्रोथ के लिए, जल्दी तैयार होने के लिए उसे भी रोग मुक्त रखना काफ़ी आवश्यक होता है दोस्तों। तो अभी क्या समस्या आ रही है कि कुछ किसान भाइयों की Nursury तो समय से डल गई थी, उनकी तो रोपाई भी हो गई है दोस्तों, और अभी कुछ किसान भाइयों का रोपाई का काम भी चल रहा है। पर जिन किसान भाइयों की Nursury लेट थी या अभी भी खड़ी हुई है, उसमें बार-बार मेरे पे कमेंट आ रहे हैं कि हमारी Nursury से पीलापन नहीं जा रहा है या जो ऊपर की नोक है वह पीली पड़कर सूखने लग रही है दोस्तों। इस प्रकार की समस्या जो है देखने को अधिकतर मिल रही है और ऊपर से Nursury झुलस रही है, जिसमें कि दोस्तों झुलस कर Nursury नीचे गिर रही है दोस्तों। तो उन सभी चीज़ों का हम कारण बताएंगे कि ये रोग क्यों आता है, कौन सी वाली Nursury में आता है और इसका सटीक उपाय क्या है दोस्तों, वो जानकारी देंगे दोस्तों। तो आप जानकारी पूरी लेने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबा दें दोस्तों, जिससे कि हम खेती से संबंधित जो भी वीडियो डालते हैं या डाल रखे हैं वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगा दोस्तों। वैसे तो हमने लहसुन की खेती, प्याज की खेती, pyaj nursery तैयार करने से लेकर उखाड़ना और प्याज की रोपाई और प्याज की रोपाई के समय कौन-कौन सा खाद डालना है और बाद में हमें क्या-क्या करना है, रोपाई में क्या सावधानियां रखनी है, खाद का मिक्सचर कैसे करना है, सभी वीडियो डाल रखे हैं। आपने वह नहीं देखे हैं तो आप वो भी देख सकते हैं। और जल्दी से जल्दी आगे की जानकारी और पुरानी जानकारी सभी जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें दोस्तों, लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक इस जानकारी को शेयर करने के लिए, पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। यूट्यूब, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर जरूर करें दोस्तों। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं कि प्याज की जो Nursury होती है उसमें ये जो नोक सूखने की समस्या क्यों आती है और इसका उपचार क्या है दोस्तों। तो किसान साथियों, यह रोग है, यह दोस्तों झुलसा रोग या फंगस रोग की गिनती में आता है दोस्तों। मौसम में लगातार उतार चढ़ाव होता है, तापमान में लगातार गिरावट होती है, वापस से तापमान बढ़ता है, घटता है, रात को ओस गिरती है, दिन में ज़्यादा धूप निकलती है जिससे तापमान बढ़ जाता है, रात का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा कम होता है। तो जो रात दिन के टेम्परेचर में जो ज़्यादा अंतर होता है दोस्तों, उसकी वजह से यह रोग काफ़ी तेज़ी से फैलता है दोस्तों। उसका भी एक कारण है, क्योंकि रात को जो टेम्परेचर गिरता है या तापमान गिरता है तो उसकी वजह से जो भी हमारी फसल है, प्याज लहसुन की है या प्याज की Nursury है, उसके ऊपर जो पत्तियों पर ओस जम जाती है दोस्तों। तो ओस जमने के कारण वो बर्फ़ होती है और वह पत्तों के अंदर का पानी भी जमा देती हैं। फिर दिन में धूप निकलती है, पानी वो बर्फ़ पिघलती है, पानी के रूप ले लेती हैं और फिर पत्तों पर फैल जाती हैं। उसके बाद फिर रात को ठंड पड़ती है, टेम्परेचर गिरता है, तापमान में गिरावट होती है और वह पानी फिर से बर्फ़ के में तब्दील हो जाता है दोस्तों, जिसकी वजह से बार बार यह प्रक्रिया होती है जिससे कि जो पौधा होता है, हमारी Nursury होती है, काफ़ी नाजुक होती है, इसकी जो कोशिकाएँ होती है वो ब्लॉक हो जाती हैं और अंदर से जल जाती हैं दोस्तों। और यहाँ पर जो बार बार ये प्रक्रिया होती है जिससे पौधा मुरझाने लगता है और यहाँ पर फंगस जनित रोग होते हैं वह जन्म ले लेते हैं। और जो फंगस होती है वह यहाँ पर जो वायुमंडल की नमी होती है उसके द्वारा भी आती है, जो हम सिंचाई करते हैं तो ज़मीन के माध्यम से भी नमी होती है और मौसम में भी नमी होती है, उसकी वजह से यहाँ पर फंगस आकर जम जाती है दोस्तों। और वह धीरे धीरे करके वहाँ पर जो है अपना जमावड़ा करती हैं और धीरे धीरे ऊपर की तरफ से पत्तियों को पीलापन लाकर नीचे की ओर ले जाती हैं दोस्तों। तो यूँ तो दोस्तों अगर देखा जाए तो जहाँ पर ये मौसम में लगातार परिवर्तन हो रहा है वहाँ वहाँ पर हमें ये समस्याएं देखने को मिलेगी। और अब इसके उपचार की अगर हम बात करें तो जिन किसान भाइयों की Nursury अब आठ चार दिन या दो चार दिन में रोपाई करने के लायक हो गई है, उन किसान भाइयों को अभी कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यह पीलापन दोस्तों एकदम से आने के बाद में एकदम से अब नहीं जाएगा दोस्तों। तो अगर आप दो तीन दिन में ही, चार पाँच दिन में ही आप अगर आपकी Nursury की जो है रिप्लांटेशन या रोपाई का कार्य करने वाले हो तो इसको तो दोस्तों वैसे भी हमें काट कर फेंकना है। तो इसलिए हम Nursury को जैसे ही उखाड़ेंगे तो हम यहाँ से नीचे से तीन से चार इंच नीचे से हम अगर काटेंगे तो वो ऊपर का भाग जो पीलापन वाला है वह वैसे ही कट कर अलग हो जाएगा दोस्तों, और हमारी जो स्वस्थ Nursury है वही लगाएंगे। पर अगर हमारी समस्या वहाँ शुरू होती है कि हम जब अभी देर है, हमारी Nursury आठ दिन से ज़्यादा खड़ी रहने वाली है और हमें अभी रिप्लांट में टाइम लगेगा या Nursury की ग्रोथ ज़्यादा ही रुकी हुई है और ये फंगस और पीलापन हमें पूरे खेत में ज़्यादा ही दिख रहा है, तो फिर हमें दोस्तों उपचार करना पड़ेगा। नहीं तो यह एक पौधे में से दूसरे पौधे में और एक पत्ते से दूसरे पत्ते पर फैलता फैलता अगर नीचे तने तक चला जाता है तो फिर हमारी Nursury में जो पौध गलन या जड़ गलन की समस्या भी आती है दोस्तों। तो इसके उपचार के लिए दोस्तों हमें जो है अच्छी नमी खेत में होने पर जो है एक अच्छा सा फंगिसाइड लेना है दोस्तों, जिसमें कि आप अगर आपके इसमें समस्या कम दिख रही है या बिल्कुल कम है तो आप हल्का टेक्निकल कार्बेंडाजिम प्लस मेनकोजेब का आता है वह ले सकते हो। अगर समस्या थोड़ी ज़्यादा है तो आप जो मेटालेक्सिस प्लस मेनकोजेब का जो सिजेंटा का रिडोमिल गोल्ड आता है या सिस्कोन जो अडामा कंपनी का आता है वो ले सकते हो। उससे भी ज़्यादा समस्या बढ़ती जा रही है और ज़्यादा ही ऐसा पीलापन आपको दिख रहा है आपकी Nursury में, तो आप फिर जो धानुका कंपनी की कोनिका आती है जिसमें कासुकामाइसिन और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का कॉम्बिनेशन होता है, जो कि बैक्टीरिसाइड प्लस फंगिसाइड भी होता है दोस्तों, तो आप वो ले सकते हो। बायर कंपनी की जो फोलिक्योर आती है वो भी आप ले सकते हो दोस्तों। उसके अलावा सिजेंटा कंपनी का एक बेहतरीन प्रोडक्ट थोड़ा महंगा ज़रूर आता है पर ज़्यादा समस्या होने पर एम स्टार टॉप के नाम से आता है, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। या फिर जो एजोस्ट्राबिन प्लस टेबुकोनाजोल का भी एक कॉम्बिनेशन आता है, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, वह भी ले सकते हो। इसलिए दोस्तों मैं कोई सा भी फंगिसाइड नाम से रिकमेंड करता हूँ तो वो आपके यहाँ पर जल्दी अवेलेबल हो जाता है, आपको सुविधा हो जाता है। उसके लिए दोस्तों हम नाम को रिकमेंड करते हैं। बाकी आप अपनी आवश्यकता अनुसार, आपके बजट के अनुसार और आपकी उपलब्धता आपके एरिया में जो उपलब्ध है वो ले सकते हो दोस्तों। हमारा किसी भी कंपनी से कोई लेना देना नहीं है, हमारा किसी भी कंपनी से कोई भी कुछ भी संबंध नहीं है दोस्तों। आप अपनी आवश्यकता अनुसार कोई सा भी ले सकते हो दोस्तों। पर नाम इसलिए बताते हैं दोस्तों क्योंकि हमने उनको यूज़ कर रखा है, उनका रिजल्ट अच्छा मिला है, इसलिए हमें नाम लेने में कोई भी परहेज नहीं है। तो आप उनका उपयोग भी कर सकते हो, अगर वो उपलब्ध है तो कर सकते हो। और बाकी हमारा किसी कंपनी से कोई लेना देना नहीं है दोस्तों। तो इन फंगिसाइडों का उपयोग आपको करना है और इसके साथ में आपको जो जो सिलिकॉन बेस्ड चिपको होता है दोस्तों वह ज़रूर मिलाना है दोस्तों, क्योंकि मौसम में नमी होती है, उसकी वजह से पानी की मात्रा अगर कम ज़्यादा हो जाती है या पत्तों पर ओस रहती है तो उससे दोस्तों जो है हम फंगिसाइड डाल रहे हैं वो पत्तों पर चिपक नहीं पाता है। तो उसको चिपकाने के लिए हम अगर सिलिकॉन बेस्ड चिपको अगर ले लेते हैं तो वो काफ़ी अच्छी कारगर दवाई हमारा सौ प्रतिशत काम करती है और वह दोस्तों ओस के साथ धुलती भी नहीं है, पत्तों पर लंबे समय तक टिकी रहती है। और वो जो हम चिपको ले रहे हैं वह हमारी दवाई को एक रूप से पूरा घोल बना देती है। उसके बाद में जो पत्तों के आर पार जो ट्रांसप्लांट वाली क्रिया करती है वह भी तेज़ी से होती है। और जो जो हम प्रणालीगत या सिस्टमेटिक फंगिसाइड ले रहे हैं वह भी जल्दी से पौधे के अंदर नीचे जड़ों तक चला जाता है दोस्तों, और वह अपना पूरा काम जल्दी कर देता है और रोग हमारा होता है वहीं पर रुक जाता है और हमारी Nursury फिर से हरी भरी होने लग जाती है दोस्तों। इसलिए आपको चिपको ज़रूर लेना है। उसके बाद में आपकी Nursury में आपको ग्रोथ ज़्यादा कमज़ोर लग रही है तो उसके लिए भी हमने वीडियो बना रखे हैं और उसके लिए आप एक से दो दिन बाद फंगिसाइड यूज़ करने के बाद में आपको फ़र्क दिखने लग जाए तब अच्छी ग्रोथ के लिए आप एक अच्छा सा टॉनिक लेकर Nursury में जो अच्छा बेस्ट टॉनिक रहता है उसका वीडियो भी हमने डाल रखा है, तो आप एक अच्छा सा टॉनिक लेकर उसका स्प्रे कर दें जिससे आपकी Nursury जल्दी तैयार हो जाए और जल्दी जल्दी फिक्स जो समय होता है Nursury जो सही रिप्लांट करने का उस पर आपकी Nursury होती है जो रिप्लांट हो जाएगी दोस्तों, जिससे उत्पादन काफ़ी अच्छा आएगा, क्वालिटी भी अच्छी बनेगी, भंडारण कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी रहेगी दोस्तों। तो ये थी pyaj nursery की जो कमज़ोर ग्रोथ और जो पीलापन होता है उसे दूर करने का उपाय भी बताया है, कारण भी बताया है और कुछ कंपनियों के जो प्रोडक्ट होते हैं उनका आपको विवरण भी पूरा दिया है दोस्तों। तो आप कोई सा भी अपनी आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। और ये जानकारी आपको कैसी लगी, आपकी Nursury में कौन सा रोग है, आप कहाँ से हैं, आपकी रिप्लांट कब होने वाली है, ये सब चीज़ें भी आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं दोस्तों। और अन्य फसलों के बारे में या pyaj nursery के बारे में, प्याज की फसल के बारे में, लहसुन की फसल के बारे में या प्याज लहसुन के भंडारण के बारे में या अन्य फसलों के बारे में आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप वह भी कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बता सकते हैं, जिससे हम सवाल के जवाब भी देंगे और कोई अगर सुझाव होंगे आपके तो उन सुझावों को भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुंचाने का प्रयास हम ज़रूर करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।